देश के सबसे ज़्यादा पिछड़े जिलों में शुमार फतेपुर जिले में स्वास्त सेवाओं की बेहतरी के लिए परदेश की योगी और केंद्र की मोदी सरकार मिलकर काम कर रही है जिसका नतीजा है कि जिले को जल्द ही मेडिकल कॉलिज का तोफ़ा मिलने जा रहा है बहुत जल्द नेशनल हाईवे पर 212 करोड की लागत से राज्किय मेडिकल कॉलिज का निर्मान कराया जा रहा है जिसका लोकारपन 15 जुलाई को परदानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे नेशनल हाईवे के एनेशटू पर तयार हो रही मेडिकल कॉलिज की इस बिल्दिंग को जिले के 26 लाख लोगों की उम्मीद कह सकते हैं जिने इलाज के लिए महानगरों का रुख करना पड़ता था लेकिन जिले में ही स्वास्त की उन्नत सेवाई मिलें इस ओर मेडिकल कॉलिज मील का पत्थर साबित होने जा रहा है इतना ही नहीं मेडिकल कॉलेज के चालू होने से जिले में स्वास्त सेवाओं में बेहतरी तो जरूर आएगी गंभीर मरीजों को उपचार के अभाव में कानपूरी या परियागराज जैसे शहरों के महंगे प्राइविट अस्पतालों में इलाज कराना पड़ता था अब ऐसे मरीजों को इस चिकित साले में निशुलक समूचित उपचार मिल सकेगा मजूदा समय में इस चिकित साले में 51 टीचर, 38 जूनियर डॉक्टर, 82 कार्याले स्टाफ, 225 पैरा मेडिकल स्टाफ, 100 इमेबियस सीट, पथन पाथन के लिए एवं इसके अलावा 300 बेट का चिकित साले निर्माना धीन है जिसकी शमता अगे बढ़ा कर साले 500 बेट की कर दी जाएगी सरकार के इस कदम से जिला स्वास्त सेवाओं में पिछले से अगलाज जरूर बन जाएगा प्रति वर्ष 100 इमेबियस के छात्रों का इस मेडिकल कॉलेज में प्रविश होगा इस प्रकार से पांच वर्ष में 500 इमेबियस के छात्रों प्रविश करेंगे और नम्सी मानुकों के अमसार तीन वर्ष के पस्चा यहां MDMS की पढ़ाई भी शुरू होगी चिकेश साले के लिए 500 बैर का चिकेश साले यहां प्रस्तावित है जिसका निर्मारकार तेजी से चल रहा है 500 बैर के चिकेश साले में एमर्जेंसी, OPD, ICU, OT उनकी सुरिदा मिलेगी और उसके साथ ही अल्ट्रसाउंड, X-ray, CT scan और MR यह भी सुरिदाएं उत्तर प्रदेश राज सरकार के द्वारा मोहिया कराई जाएंगी, जो मरीज हमारे उपचार के अभाव में या तो उनकी स्तिती गंबीर हो जाती है, या फिर उनको महेंगे रेट पर प्राइवेट अस्पताल में इलाज कराना पड़ता है तो उसको देखते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने ये योजना प्रारम की है, आगे भविश्च में ये गंबीर बीमारियों का या अलाज भी हो पाएगा और लोगों को सरकार की होज़े निसुल खचिकिस्ता स्वेधा इस जन्पत फत्यपर में उपलब दो पाएगी से आई ब इंडियनूस की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाएगर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएग ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें